दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 80s में रिलीज हुई उन 10 फिल्मों के बारे में जिन्होंने अपने अपने सालों में सबसे ज़्यादा कमाई की। और साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाला हूं इस वीडियो में कि 80s के दशक में ऐसी कौन सी फिल्म थी जिसने सबसे ज़्यादा कमाई की थी और किस अभिनेता की वो फिल्म थी। तो बात करेंगे इसी के बारे में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो दोस्तों 80 शुरू होते ही जो सबसे बड़ी पहली ऐसी फिल्म रिलीज हुई थी जिसने सबसे ज्यादा कमाई की थी वो थी कुर्बानी। ये फिल्म साल 1980 में रिलीज हुई थी। फिरोज खान, विनोद खन्ना, जीनत अमान और अमजद खान इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था फिरोज खान साहब ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को कल्याण जी आनंद जी ने और तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर छह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में बारह करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी और ये साल 1980 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। उसके बाद साल 1981 में रिलीज हुई थी मनोज कुमार साहब की क्रांति। इस फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़े थे। इस फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था मनोज कुमार साहब ने और इस फिल्म को म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। तकरीबन तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 10 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 20 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उसके बाद साल 1982 में दिलीप कुमार और संजय दत्त की फिल्म रिलीज हुई विधाता। ये भी साल 1982 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था सुभाष घाई ने। एक करोड़ सत्तर लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर आठ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में सोलह करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ तिरासी में Amitabh Bachchan साहब की फिल्म कूली ने बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मनमोहन देसाई ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को केतन देसाई ने। तकरीबन तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर नौ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन सत्रह करोड़ रुपए कमाए थे और ये एक एक्शन फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में जितेंद्र साहब की फिल्म रिलीज हुई थी तोहफा। इस फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छी खासी कमाई की थी। इस फिल्म में जया प्रदा भी थी और फिल्म को डायरेक्ट किया था रघुवेंद्र राव ने। तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर साढ़े चार करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में नौ करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी।
और उसके बाद साल उन्नीस में रिलीज हुई राजीव कपूर साहब की Ram teri ganga maili ने तो बॉक्स ऑफिस पर सभी रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। मंदाकिनी भी इस फ़िल्म में अहम किरदार में थी। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था राज कपूर ने और प्रोड्यूस किया था इस फ़िल्म को रणधीर कपूर साहब ने। पाँच करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 10 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 20 करोड़ से भी ज्यादा कलेक्शन किया था और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। उसके बाद साल 1986 में अनिल कपूर और जैकी श्रॉफ और दिलीप कुमार साहब की फ़िल्म रिलीज हुई थी कर्मा। फ़िल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था सुभाष घई ने। तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर सात करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में चौदह करोड़ रुपए कमाए थे और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। और उसके बाद साल उन्नीस सौ सतासी में Dharmendra साहब की फ़िल्म रिलीज हुई थी हुकूमत। इस फ़िल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छी खासी कमाई की थी। Dharmendra रत्या अग्निहोत्री की यह फ़िल्म थी। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था अनिल शर्मा ने और तकरीबन ढाई करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर साढ़े पांच करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में ग्यारह करोड़ रुपए कमाए थे और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। और उसके बाद साल 1988 में अनिल कपूर साहब की फ़िल्म रिलीज हुई थी तेजाब। माधुरी दीक्षित माधुरी दीक्षित की एक्टिंग ने इस फ़िल्म ने दर्शकों का दिल जीत लिया था। फ़िल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था एन चंद्रा ने और तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर आठ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में लगभग सोलह करोड़ रुपए कमाए थे और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। और साल उन्नीस सौ नवासी में रिलीज हुई थी सलमान खान की मैंने प्यार किया। सूरज बड़जात्या की ये फ़िल्म थी और फ़िल्म को म्यूजिक दिया था राम लक्ष्मण ने। तकरीबन तीन करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर ताबड़तोड़ कमाई करते हुए चौदह करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में अट्ठाईस करोड़ रुपए कमाए थे और फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों ये थी साल उन्नीस सौ नवासी से साल उन्नीस सौ नवासी तक, साल 1980 से लेकर बॉलीवुड की 10 सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्में एटीज़ के दशक में। लेकिन अब अगर बात की जाए कि एटीज़ की सबसे बड़ी कौन सी फिल्म थी तो सब कुछ आपके सामने है। यहाँ पे मैंने प्यार किया साल उन्नीस सौ नवासी की एटीज़ की सबसे बड़ी फिल्म साबित हुई। सलमान खान की फिल्म मैंने प्यार किया ने यहाँ पे बासी मारी थी। नाइनटी ये एटीज़ की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। तो दोस्तों आपको इन सभी फिल्मों में कौन सी फिल्में सबसे ज़्यादा पसंद, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।